नमस्कार, I am Dr. Vikas Jain, I am Director and Senior Consultant Department of Urology and Kidney Transplant from Dharamshila Narayana Super Specialty Hospital. आट में आपको पूरिश गंती यानि प्रोस्टेट जिसको हिंदी में हम गदूद भी कहते हैं, ये पूरिश गंती हर आदमी में होती है, बट यूजवली ये प्राब्लम देना शुरू करती है पचास साल के बाद, अगर आप इस डाइग्राम की तरफ देखें, तो सबसे प बढ़ना जो कैंसर नहीं होता है, जिसको हम लोग बिनांट प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेश ये रहत है, और धस देखें Nathanion Прosht continuation process का बढ़ना due to cancer होता है, जिसको हम लोग प्रोस्टेट कांसर होता है अगर आप पहले दूसरे चितर को देखे इसमें आप देखेंगे कि प्रोस्टेट की जो गाट है वो साइज में बड़ी हो गई है लेकिन उसका सर्फिस बिल्कुल स्मूथ है अगर बाकी के तीन चितर देखें तो उसमें आप देखेंगे कि प्रोस्टेट की ग्लैंड बढ़ने के इलावा इसका सर्फिस जो है वो इर्रेगुलर हो गया है तो सर्फिस का इन रेगुलर होना बताता है कि यह बिनाईट पर्ष्टेटिक हाईपरेप्लेजिया नहीं है बलकि एक कैंसर है और तीनों चितरों में देखे तो यह लोकलाइ्सद अर्लिगर्वाइब यह तोड़ा देर का यैंसर है और यह इक इन्फिल्ट्रेटीरीट का और दोनों का इलाज टाइमली अगर कर सकें तो संभव है तो अगर आपको 50 साल के बाद पिशाप की कोई तकलीफ है आपको पिशाप रुक-रुक के आता है पिशाप करने में देरी लगती है जोर लगाना पड़ता है तो यह पॉइंट करता है कि आपको शायद प्रोस्टेट हुआ है और आपको उसका निदान बताएंगे थैंक्यू सो मच